Hello everyone, welcome again. आज के इस लेक्चर में हम लोग ATS को PLC से कंट्रोल करेंगे। जैसे कि आप लोगों को पता होगा ATS होता है हम लोगों का automatic transfer switch. इसको हम लोग यूज़ करते हैं जहाँ पे हम लोगों के पास दो पावर सोर्स हो। जैसे कि मान के चलो एक तो आपके पास यहाँ पे सिटी पावर है और दूसरा आपके पास बैकअप के लिए जनरेटर या फिर इन्वर्टर, यूपीएस कुछ भी आप लोगों ने यहाँ पे मान के चलो लगा रखा है। तो उस केस में ATS क्या काम करेगा कि मान के चलो अगर आपका सिटी पावर अवेलेबल नहीं है तो उस केस में आपके लोड को ऑटोमेटिक ये जनरेटर के ऊपर शिफ्ट कर देगा एंड जब आपका सिटी पावर वापस से आ जाएगा तो ये वापस से आपके लोड को सिटी पावर के ऊपर शिफ्ट कर देगा। ये एक ATS का काम होता है जो कि automatic transfer switch, जैसे जैसे कि इसके नाम से ही हम लोगों को पता लग रहा है, ठीक है। यहाँ पे हम लोग क्या काम करेंगे, हम लोग इसको PLC से कंट्रोल करेंगे। ओके, अब अगर आप लोग चाहो तो इस ATS को किसी भी रिमोट साइट से आप पुश बटन्स की हेल्प से इसको आप लोग कंट्रोल कर सकते हो। मैं तो PLC से कर रहा हूँ, आप चाहो तो नॉर्मल रिले लगा लो, दो रिले लगा लो एंड उसके बाद भी कर सकते हो आप लोग, ठीक है। हम लोग PLC से देखेंगे कि हम लोग PLC से कैसे इसको कंट्रोल करते हैं, ठीक है। अगर आप लोग हमसे ऑटोकैड electrical या फिर PLC programming बिल्कुल बेसिक टू एडवांस सीखना चाहते हो तो आप लोग हमारे Android App या फिर हमारी वेबसाइट से इन कोर्सेज को ज्वाइन कर सकते हो। अभी होली का स्पेशल ऑफर चल रहा है जहां पे आप लोगों को 15% का एक्स्ट्रा डिस्काउंट मिलेगा। जो भी फ़ी आप लोगों को Android App या फिर वेबसाइट पे कोर्सेज की दिख रही है उस फ़ी पे भी आप लोगों को एक्स्ट्रा 15% का डिस्काउंट मिलेगा अगर आप लोग होली 15 कूपन कोड यूज़ करते हो तो। बाकी कोर्सेज के डिटेल्स और हमारे Android App की डिटेल्स या फिर WhatsApp नंबर आपको मिलेगा वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में, तो सिंपली आप लोग डिस्क्रिप्शन में दिए हुए लिंक्स को फॉलो करके कोर्सेज चेक कर सकते हो। और अगर आप लोगों को ज्वाइन करने हो कोर्सेज तो आप लोग वहाँ से सिंपली ज्वाइन भी कर सकते हो। तो यहाँ पे मैं आ चुका हूँ टीआई पोर्टल पे। अगर आपको ATS के इसके कनेक्शन नहीं पता है तो इससे पहले मैंने एक वीडियो लेक्चर डाला हुआ था, बिल्कुल कंप्लीट डिटेल वीडियो है जहाँ पे हम लोग कनेक्शन वगैरह Controlling सब कुछ मैंने आपको उस वीडियो में बताया हुआ है। आप लोग एक बार उस वीडियो को भी देख लेना, वीडियो का लिंक मैं आपको इसी वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, ठीक है, उस वाली का। तो यहाँ पे हम लोग आते हैं टीआई पोर्टल पे। मैं सबसे पहले यहाँ पे एक न्यू प्रोजेक्ट क्रिएट कर लेता हूँ, इसको नाम देता हूँ मैं ATS न्यू एंड उसके बाद यहाँ पे क्रिएट पे क्लिक करेंगे। क्रिएट पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे अगर आप लोग देखोगे तो यहाँ पे कॉन्फ़िगर डिवाइस पे क्लिक करेंगे एंड उसके बाद ऐड न्यू डिवाइस पे क्लिक करेंगे, ठीक है। उसके बाद कंट्रोलर्स एंड यहाँ पे सीमेटिक में सीपीयू है हम लोगों के पास ये वाला, ठीक है। मैं यहाँ पे सिंपली ऐड पे क्लिक करता हूँ और ऐड पे क्लिक करने के बाद हम लोग टीआई पोर्टल के अंदर आ जाएंगे एंड उसके बाद प्रोग्रामिंग विंडो हम लोगों के सामने ओपन होगी और फिर हम लोग क्या काम करेंगे, हम लोग प्रोग्राम ब्लॉक्स पे आएंगे एंड उसके बाद यहाँ पे मैन ओ भी ओपन कर लेंगे, ठीक है। तो उसके बाद यहाँ पे हम लोग क्या काम करेंगे, मैं यहाँ पे एक एनओ कॉन्टैक्ट लेता हूँ एंड यहाँ पे एक आउटपुट ले लेता हूँ। एनओ जो होगा हम लोगों का उसको एड्रेस देंगे हम आई जीरो डॉट फोर, ठीक है, जो कि मेरा ये वाला जो एनओ पुश बटन है इसका एड्रेस है, ठीक है। और उसके बाद यहाँ पे जो आउटपुट होगा हम लोगों का, इसको हम लोग एड्रेस देंगे ज़ीरो डॉट ज़ीरो, ठीक है। और यहाँ पे मैं एक ब्रांच ऐड करूँगा और यहाँ पे एक एनओ कॉन्टैक्ट लूँगा और उसके बाद हम लोग इस तरीके से यहाँ पे एनओ मतलब इसको लैच करेंगे अपने आउटपुट को। तो यहाँ पे एड्रेस मैं दूंगा क्यू जीरो डॉट जीरो, ठीक है। अब यहाँ पे मेरे को, चलो ये बाद में कर लेंगे हम लोग, या फिर हम लोग एक काम कर सकते हैं, यहाँ पे एक एनओ लेंगे और ऑफ करने के लिए भी मैं एक मान के चलो यहाँ पे एड्रेस ले लेता हूँ जीरो डॉट जीरो, जो कि मेरा एक एनसी एलिमेंट है, ये वाला, ये एनसी पुश बटन है, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे एक और ब्रांच हम लोग ऐड करेंगे, एक एनओ लेंगे और एक आउटपुट लेंगे। अब इस एनओ का एड्रेस जो होगा हम लोगों का वो होगा आई जीरो डॉट फाइव, ठीक है। और उसके बाद इसका आउटपुट का जो एड्रेस होगा वो होगा Q zero dot one, okay, Q zero dot one. अब हम लोग इसको भी लैच करेंगे तो एक और ब्रांच यहाँ पे ऐड करना पड़ेगा और यहाँ पे मैं एक एनओ कॉन्टैक्ट लेता हूँ, इस तरीके से हम लोग इसको लैच करते हैं और एड्रेस हम लोग इसको देंगे क्यू जीरो डॉट वन, ओके। और सेम यहाँ पे जो मैंने एनओ एलिमेंट लिया हुआ है आई जीरो डॉट जीरो, सेम मैं यहाँ पर भी इसको ले लूँगा, ठीक है। तो उसके लिए मैं यहाँ पे एक एनओ ले लेता हूँ, इसको हम लोग एड्रेस देंगे आई जीरो डॉट जीरो, ठीक है। एंटर प्रेस करेंगे तो इस तरीके से यहाँ पे ये हो जाएगा। एंड उसके बाद हम लोग इसकी इंटरलॉकिंग भी कर देंगे, ठीक है। प्रोग्रामिंग में भी हम लोग इंटरलॉकिंग कर देते हैं। तो मैं क्या काम करूँगा, जो ये इनपुट है हम लोगों का आई जीरो डॉट जीरो, इसकी एन सी मैं यहाँ पे यूज़ कर लूँगा, ठीक है। तो मैं एक काम करता हूँ आई जीरो डॉट फाइव, तो ये आई जीरो डॉट फाइव हो गया और यहाँ पे मैं आई जीरो डॉट फोर का यूज़ कर लूँगा, ठीक है। तो आई जीरो डॉट फोर, ओके, तो ये हो गया हम लोगों का। एंड उसके बाद अगर हम लोग मान के चलो इसको टैगिंग भी दें तो हम लोग इसको री नेम टैग कर सकते हैं। मान के चलो ये होगा हम लोगों का सिटी पावर, ओके, तो मैं चेंज कर देता हूँ, ये हो गया हम लोगों का यहाँ पे सिटी पावर एंड ये होगा हम लोगों का जनरेटर, तो ये हो गया जनरेटर एंड उसके बाद यहाँ पे इसको भी हम लोग चेंज कर देंगे, ठीक है। तो ये हो गया हम लोगों का। सेम यहाँ पर भी हम लोग इसको रीटैग कर देते हैं, ये होगा हम लोगों का यहाँ पे सिटी पावर, ओके, तो ये सिटी पावर हो गया, चेंज करेंगे इसको। एंड ये होगा हम लोगों का यहाँ पे जनरेटर, और यहाँ पे हम लोग एंटर करेंगे और यहाँ पे चेंज कर देंगे, ठीक है। ये हम लोगों ने यहाँ पे करना है। अच्छा, जनरेटर ये वन हो गया, तो मैं एक काम करता हूँ, इसको पीबी कर देता हूँ, ठीक है। यहाँ पे पीबी कर देते हैं और चेंज करेंगे, इसको भी हम लोग पीबी कर देते हैं। ओके, तो ये हो गया हम लोगों का यहाँ पे पीबी, एंटर करेंगे और यहाँ पे हम लोग इसको चेंज कर देंगे, ठीक है। तो इस तरीके से हम लोग इसको रीटैग कर सकते हैं। एंड जो ये आई जीरो डॉट जीरो है, इसको मैं यहाँ पे स्टॉप के लिए यूज़ कर लेता हूँ, तो इसको मैं नाम देता हूँ स्टॉप, और यहाँ पर भी मैं इसको स्टॉप ही, चलो अच्छा ये तो सेम ही है ना, तो ये हो जाएगा। हालांकि मुझे ज़रूरत नहीं थी इस एन ओ को यूज़ करने की, यानी कि इस एन सी एलिमेंट को यहाँ पे, इस एन सी पुश बटन को यहाँ पे यूज़ करने की, बट कोई बात नहीं, हम लोग यहाँ पे कर लेते हैं, ठीक है। अब मैं एक काम करूँगा, यहाँ पे डाउनलोड टू डिवाइस पे क्लिक करूँगा एंड डाउनलोड टू डिवाइस पे क्लिक करने के बाद ये थोड़ा सा प्रोसेस करेगा। अच्छा, यहाँ पे PLC सर्च करने के लिए कह रहा है, तो मैं सिंपली यहाँ पे सर्च करता हूँ। ओके, तो ये यहाँ पे अभी थोड़ा सा टाइम लेगा। ये देखो हमारी PLC यहाँ पे आ गई और इसका आईपी एड्रेस वगैरह सब कुछ आ गया। मैं यहाँ पे अब लोड पे क्लिक करता हूँ और हम लोग जैसे ही लोड पे क्लिक करेंगे तो हमारा प्रोग्राम कंपाइल होगा। यहाँ पे मैं कंटिन्यू विदाउट सिंक्रोनाइजेशन पे क्लिक कर देता हूँ, यहाँ पे स्टॉप ऑल कर देते हैं, लोड करते हैं और उसके बाद सिंपली हम लोग यहाँ पे फिनिश करेंगे। ये हो गया फिनिश, ठीक है। अब देखो यहाँ पे मैं मॉनिटर मोड सबसे पहले तो ऑन कर लेता हूँ। ओके, अब मॉनिटर मोड जैसे ही मैं ऑन करूँगा तो यहाँ पे देखो आप लोग स्टेटस चेक कर सकते हो प्रोग्राम में। मैं सबसे पहले एक काम करता हूँ, मैं एक यहाँ पे एनओ पुश बटन को प्रेस करता हूँ। ये मैंने एनओ पुश बटन प्रेस किया एंड ये देखो सिटी पावर हम लोगों की यहाँ पे ऑन हो गई है, ठीक है। हालांकि पहले से यहाँ पे सप्लाई आ रही है, तो यहाँ पे सिटी पावर हम लोगों का सोर्स ए जो है पावर, ये हम लोगों का ऑन है। तो यहाँ पे देखो सिटी पावर हम लोगों का ऑन हो गया। प्रोग्राम में भी चेक कर सकते हो आप लोग। अगर ऑफ करना है या फिर अगर आप मान लो आपको शिफ्ट करना है, जनरेटर में आपको आपकी पावर शिफ्ट करनी है, सिंपली इस वाले पुश बटन को आप लोग प्रेस कर दो। ये देखो अब आपका जो यहाँ पे पावर सोर्स है या फिर जो आपका लोड है, ये लोड है हम लोगों का, ये आपका जनरेटर पे शिफ्ट हो गया। एंड यहाँ पर भी प्रोग्राम में भी आप लोग यहाँ पे सिंपली चेक कर सकते हो। ओके, और प्रोग्राम में भी आप लोग सिंपली वहाँ पे चेक करना। अब मैं वापस से सेम प्रोसेस को यहाँ पे फॉलो करता हूँ। मैं इस पुश बटन को यहाँ पे प्रेस करता हूँ तो हम लोगों का लोड जो है वो सिटी पावर पे शिफ्ट हो जाएगा। और वापस से अगर मुझे अपने लोड को जनरेटर के ऊपर शिफ्ट करना है तो यहाँ पे मैं जनरेटर पे मतलब इस पुश बटन को क्लिक कर सकता हूँ, तो हमारा लोड जनरेटर पे शिफ्ट हो जाएगा। ऐसे में आप लोग क्या काम कर सकते हो, मान के चलो यहाँ पे आपका लोड सिटी पावर पे था और पावर चली गई। अब आप क्या काम करोगे, जनरेटर स्टार्ट करोगे। जनरेटर स्टार्ट करने के बाद अब आपकी पावर आ गई, आपके यहाँ तक आ गई आपकी पावर, ठीक है, इस टर्मिनल तक आ गई। ओके, यानी कि यहाँ पे देखना आप लोग, यहाँ पे है ना, ओके। अब देखो आप लोग, अब आपका मान के चलो जनरेटर आपने स्टार्ट कर दिया, ये आपका पावर आ गई यहाँ तक, ठीक है। अब आप सिंपली क्या काम कर सकते हो, सिंपली आप लोग पुश बटन प्रेस कर दो। जैसे आप लोग पुश बटन प्रेस करोगे तो आपका जो लोड है, ये लोड है वो जनरेटर के ऊपर शिफ्ट हो जाएगा, ठीक है। तो इस तरीके से हम लोग क्या काम कर सकते हैं, हम लोग एक ATS को कंट्रोल कर सकते हैं अपनी PLC से। बाकी स्टेटस आप लोग यहाँ पे चेक कर सकते हो, ठीक है। एंड यहाँ पे रिले बोर्ड में भी आप लोग चेक कर सकते हो, ओके। तो इस तरीके से हम लोग अपनी PLC के थ्रू अपने ATS को कंट्रोल करते हैं। ये तो हम लोगों का एक सिंगल फेज़ का ATS है, बाकी थ्री फेज़ के जो ATS होते हैं बस उसमें भी ज़्यादा कुछ नहीं होता, एक और टर्मिनल यहाँ पे बढ़ जाएगा, ठीक है। और बाकी के कनेक्शन सारे सेम ही होंगे और Controlling भी यहाँ पे सब कुछ सेम ही होगी। यहाँ पे दो टर्मिनल एक्स्ट्रा दिए हुए रहते हैं, N O N C and common के, सेम नीचे भी मिलेंगे आप लोगों को। कनेक्शन वैसे मैं पहले वाले लेक्चर में मैंने काफ़ी डिटेल में समझा रखा है आप लोगों को, तो यहाँ पे मुझे वापस से सेम चीज़ दोबारा से रिपीट करने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। यहाँ पे ये एन सी पुश बटन मैंने इसलिए यूज़ किया था ताकि मैं यहाँ पे इसको ऑफ कर सकूँ, तो ये रिले मेरी ऑफ हो जाएगी। हालांकि ये यहाँ पे कुछ ऑफ ऑफ नहीं होगा क्योंकि यहाँ पे सिर्फ दो ही मोड है हम लोगों के पास, या तो सोर्स ए या सोर्स बी, बीच में कुछ ऑफ का यहाँ पे ऑप्शन नहीं है इस ATS में, ठीक है। तो आई होप कि आप लोगों को समझ में आया होगा कि कैसे हम लोग एक ATS को PLC से कंट्रोल कर सकते हैं। हम लोग यहाँ पे सीमेंस की PLC यूज़ कर रहे हैं। बाकी अगर आप लोगों का कोई भी डाउट हो इस टॉपिक से रिलेटेड तो आप लोग वीडियो के नीचे कमेंट कर सकते हो। मैं आप लोगों के सारे कमेंट्स पढ़ता हूँ और मैं काफ़ी मोटिवेट होता हूँ जब आप लोग वीडियो के नीचे कमेंट करके मुझे बताते हो कि आपको ये वीडियो कैसा लगा या फिर अगला वीडियो आपको किस टॉपिक के ऊपर चाहिए। सो, इस वीडियो में इतना ही गाइज, थैंक्स फॉर वॉचिंग। मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो लेक्चर में।